Hi students, welcome to Doctor's Adda247. Myself Arshpreet Kaur, your physics educator. आज इस एक video में आपको रियलिटी पता चलने वाली है कि अगर आप अभी तक लाइटली ले रहे हैं अपनी NEET 2025 की प्रिपरेशन को, so this is the time to wake up now. Qualifying marks जो रहते हैं NEET में, अगर हम बात करें Qualifying marks की, तो this is basically the minimum number जो आपको रिक्वायर्ड होंगे NEET exam को क्रैक करने के लिए। हर कोई बच्चा गवर्नमेंट कॉलेज में नहीं जा सकता, कोई बच्चे प्राइवेट कॉलेजेस में जाना प्रेफर करते हैं, कोई बच्चे अब्रॉड से भी uh, है ना MBBS प्रेफर करते हैं, बट जो आपका NEET का exam है इन सब क्राइटेरिया में बेटा आपका क्लियर होना चाहिए। सो Qualifying marks का अगर हम एक पैटर्न देखें, एक ट्रेंड देखें, लास्ट कुछ सालों से मैं कंपेयर करूँगी एंड ऑफिशियल डाटा आपको शो करूँगी बेटा जो कि एनटीए के द्वारा ही दिया गया है। एंड हम 2025 का जो Qualifying marks है वो कितना आपको मिनिमम चाहिए होगा, इस बार कितना आपको ज्यादा पढ़ना पड़ेगा, वो हम इस video में डिस्कस करने वाले हैं। First of all, if you are a new user, don't forget to subscribe to the channel and press the bell icon. Next चार से पांच मिनट अगर आपने इस एक video को पूरा देख लिया, गारंटी के साथ बोलते हैं आपने वो फॉलो कर लिया जो बताने वाली हूं मैं आपको इस video में, आप फॉर श्योर नेक्स्ट ईयर अपना NEET 2025 में सिलेक्शन पा जाएँगे। सो let us begin. अगर हम ऑफिशियल डाटा जो कि एनटीए के द्वारा रिलीज किया गया था उसमें देखें, रेड जोन बेटा हमें दिखाई दे रहा है बहुत बढ़िया वाला। अगर आप यहां पर देखें तो जो पूरा है ना डाटा रिलीज किया गया था उसमें एनटीए ने ये चीज बताई थी कि एवरेज मार्क्स आउट ऑफ 720 जो है क्वालिफाइड कैंडिडेट्स के, अगर हम 2020 में बात करें तो ट्वेंटी दो हज़ार बीस में बात करें तो 297.18 थे, ठीक है, 200 है ना 297 के अबाउट थे। अगर हम बात करें बेटा इसी ट्रेंड को देखते चले, 2021 में ये कंपैरेटिवली एवरेज मार्क्स कम हुए, 2022 में भी कम हुए, 2023 में फिर से बढ़ गए, 2023 में फिर से बढ़ गए। और अगर हम 2024 में बात करें तो ऐसा पिछले चार साल में नहीं हुआ है कि आपके जो एवरेज मार्क्स हैं वो 300 से ऊपर गए हो। पर बेटा अगर आप लास्ट ईयर का ट्रेंड देखते हो तो एवरेज मार्क्स 323.55 निकल के आ रहे हैं। यानी कि अगर Qualifying marks, minimum marks की बात करें बेटा, इसमें आप देख सकते हो कितना ज्यादा इंक्रीज हुआ है as comparative to the previous years. अब यहां पर इस Qualifying marks के क्राइटेरिया में जो चेंज आया है उसके कुछ रीजंस दिए गए थे, जिसमें सबसे पहला रीजन ये था कि सिलेबस रिड्यूस हुआ है, this was one of the reason. Okay, next moderate difficulty level था, डिफिकल्टी लेवल ज्यादा नहीं था, इसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ गई होगी। Increase number of aspirants and the fact that NEET UG allows multiple attempts could be the reason for the high scorers. अब मेरी बात ध्यान से सुनना, जो भी चीजें NEET 2024 में हुई, क्या आपको क्या लगता है बेटा कि 2025 में बच्चे कम हो जाएँगे, 2025 में सिलेबस और कम हो जाएगा या और ज्यादा हो जाएगा? जरूर से बताइएगा कमेंट सेक्शन में करके। 2025 में अगर हम बात करें तो आपको क्या लगता है कि यहां पर जो डिफिकल्टी लेवल के बारे में बोला गया है, पेपर और ज्यादा डिफिकल्ट आएगा या इजी आएगा? हम दोनों बेटा केसेस लेकर चलेंगे और आपको मैं आज Qualifying marks जो रहने वाले हैं आपके 2025 में उसके बारे में बताने वाली हूँ, ठीक है। तो पहले ये चीज समझ में आती है कि ये क्राइटेरिया इन्होंने सेट किए थे, ठीक है। उसके बाद अगर हम और डिटेल में डाटा जाकर देखें, कैटेगरी वाइज देखें, तो बेटा आप देख सकते हो कि जो टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स 2023 में इस मार्क्स की रेंज में थे, वो कैसे 2024 में बेटा आपके पास चेंज हुए हैं, बढ़ गए हैं। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर हम यहां पर बात कर रहे हैं 720 में से लेकर 137 तक के जितने मार्क्स आए हैं, टोटल नंबर ऑफ कैंडिडेट्स अगर इधर बढ़े हैं, इधर इंक्रीज हुए हैं, तो इस बात का ध्यान रखना जो बच्चे इस साल 610, 620, 630 तक भी स्कोर किए थे, अगर उनको अच्छा गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज नहीं मिल रहा है, they are going to take the drop for the next year. Are you getting my point? तो आपके पास जो ये क्राइटेरिया सेट हुआ है ना कि number of candidates, number of candidates जो है वो मल्टीपल अटेम्प्ट्स अलाउड हैं, इसीलिए आपका कट ऑफ आ गया है। सो देयर आर चांसेस कि नेक्स्ट ईयर में Qualifying Marks और ऊपर जा सकते हैं। आप इसमें देख लेते हैं बेटा, यहां पर अगर हम रैंक इन्फ्लेशन की बात करें तो प्रीवियस कुछ ईयर्स के कंपैरिजन में 2021 वर्सेस 22 आप देख लीजिए, 2022 वर्सेस 23 देख लीजिए, ऑलमोस्ट सिमिलर टाइप के रैंकिंग थे बेटा यहाँ पे। 2023 वर्सेस 24 में देखेंगे तो बेटा आपके पास कितना ज्यादा रैंक इन्फ्लेशन है। 710 स्कोर पे आपका जो रैंक इन्फ्लेशन है that is 941 percentage. This is I mean really not acceptable, but ये चीजें हुई हैं। अब बेटा इतने रैंक इन्फ्लेशन पर सीट्स तो नहीं मिली हैं सबको, ठीक है, कट ऑफ हाई गया है, ऑल इंडिया का कट ऑफ ही अगर जनरल का बात करें 660 गया है, तो फर्स्ट राउंड का सारे एम्स ऑलमोस्ट बेटा जो है अपने बढ़िया वाले जो एम्स हैं वो फुल हो चुके हैं, ठीक है। तो बच्चा कहाँ जाने वाला है? बच्चा ड्रॉप लेने वाला है, क्योंकि बच्चा चाहता था अच्छे गवर्नमेंट कॉलेज में जाना, जिसको कॉलेज नहीं मिला है। So there can be two possibilities. अब ध्यान से सुनिएगा, अगर पेपर लेवल सेम रहता है, जिस लेवल का पेपर 2024 में आया उसी लेवल का पेपर 2025 में आता है, तो बेटा जो Qualifying Marks हैं वो और बढ़ सकते हैं। It can go up to 170 marks, trust me, it can go up to 170 marks. In that case आपको कुछ फैक्टर्स अपने दिमाग में रखने होंगे। ये 170 मार्क्स तक क्यों जा सकता है? बिकॉज वो बच्चे जो इस बार बहुत बढ़िया ऑलरेडी अटेम्प्ट किए थे पेपर को, बट कट ऑफ हाई होने की वजह से उनको सीट नहीं मिल पाई, तो वो ड्रॉप लेंगे, वो ड्रॉप लेंगे तो वो नेक्स्ट ईयर आपके साथ कंपीट करेंगे। आप चाहे पहली बार पेपर दे रहे हैं, आप बेटा उनके लेवल को मैच शायद से ना कर पाए अगर आपने अपनी प्रिपरेशन को मजबूत नहीं किया है। So you have an opportunity, you still have an opportunity to you know अपने जो पूरी प्रिपरेशन है उसको इतने धुआंधार तरीके से बेटा एक्सेल करने का, ठीक है, उसको अ, इतना स्केल अप कर दो कि आपको कोई भी क्वेश्चन सामने आ जाए, आपका कोई भी लेवल ऑफ पेपर सामने आ जाए, आपका कितना भी लेंथी पेपर आ जाए, कुछ भी असर्शन रीजन आ जाए, स्टेटमेंट बेस आ जाए, कुछ भी टाइप का क्वेश्चन आ जाए, हमारी आर्मी, डॉक्टर्स अड्डा की आर्मी, जितने भी बच्चे यहाँ पर जुड़े हुए हैं हमारे साथ, वो सब पेपर को धुआंधार तरीके से सॉल्व करके आ सके। बट वो ट्रस्ट लेवल आपको बनाना पड़ेगा अपने टीचर्स पर बेटा, क्योंकि 170 मार्क्स तक अगर ये नियर अबाउट चला जाता है, सिलेबस में बेटा और ज्यादा चेंजेस नहीं आते हैं, सिलेबस उतना ही रहता है, पेपर डिफिकल्टी लेवल भी उतना ही रहता है, तो बेटा यहाँ पर कट ऑफ और इंक्रीज होती हुई दिखाई दे सकती है आपको इन ईयर 2025। ठीक है, अगर मैं बात करूँ पेपर लेवल इंक्रीज कर देते हैं, लेट्स सपोज पेपर लेवल उन्होंने इंक्रीज कर दिया, अब बहुत सारे बच्चे बेटा इतने हाई लेवल के पेपर को सॉल्व नहीं कर पाएँगे, फर्स्ट थिंग। सेकंड थिंग, अगर उन्होंने सॉल्व कर भी दिया तो भी जो क्वालिफाइंग क्राइटेरिया बेटा वो समवेयर डाउन आ सकता है टिल 155 मार्क्स, बट इससे ज्यादा कम नहीं आ सकता। और मैं ये चीज बोल दूँ बेटा, एक्सपर्ट्स ने ये भी चीज बोली है दैट ये वाला क्राइटेरिया 170 मार्क्स से भी ऊपर जा सकता है, it can go somewhere around 180 to 185 as well according to the paper. ठीक है, बट यहां पर ये मिनिमम मैं आपको बता रही हूं कि अगर पेपर लेवल सेम आता तो 170 तक तो आराम से जाएगा आपका qualifying criteria. You have to prepare yourself accordingly because अभी सिलेबस में क्लैरिटी नहीं है, हम 2024 वाला सिलेबस ही फॉलो करके चल रहे हैं, सो उसके अकॉर्डिंगली बेटा जो आप अभी प्लान कर रहे हैं उसमें आपकी तीन चीजें मस्ट होनी चाहिए, concepts clarity, revision and practice. ये तीनों चीजें आपको लेकर चलनी है, टेस्ट सीरीज बेटा लगाते चलनी है। और अगर अभी तक एज सच आप किसी भी ऑफलाइन बड़े इंस्टीट्यूट के बच्चे हैं, आपने कोई ऑनलाइन बैच खरीदा है, whatever the things is, but अगर आप अभी भी ऐसा समझ रहे हैं कि आपकी प्रिपरेशन उस लेवल पर नहीं चल रही है जिस लेवल पर चलनी चाहिए, डीपीपीज डेली बेसिस पर नहीं मिल रही हैं, अगर मिल रही हैं उनको सॉल्व नहीं कर पा रहे, उनके सॉल्यूशंस नहीं चेक कर पा रहे हो, और what ever the cases is, आपको टेस्ट नहीं, अ, है ना अटेम्प्ट करना आ रहा है, टेस्ट में स्पीड नहीं बढ़ रही है, लाइव क्लासेस में आप नहीं जुड़ पाते हैं, आपको अपने टीचर से कुछ क्वेश्चंस पूछने होते हैं, डाउट्स पूछने होते हैं, बट आपको डर लगता है, आप नहीं पूछ पाते हैं। So one stop solution is Yoddha batch. बेटा आज हमारी डॉक्टर्स अड्डा की टीम ने मिलकर एक योद्धा बैच लॉन्च किया है, बिल्कुल मिनिमल कॉस्ट फ्रेंडली प्राइस पर, that is only and only 1499। इतने कम प्राइस पर बेटा आपको ये बैच में सब फीचर्स मिल रहे हैं। जनवरी मिड तक या जनवरी एंड तक आपका जो सिलेबस है फॉर श्योर बेटा कि जो प्रैक्टिसिंग टाइम होता है आपका मॉक टेस्ट लगाने का, उससे पहले आपका सारा सिलेबस कंप्लीशन हो रहा है। It is going to start from 18th September and this offer is valid till 18th September बेटा। Using the code PREET आप मैम की आर्मी का पार्ट बन सकते हैं एंड आप 40% ऑफ पा सकते हैं इस बैच पर। एक्चुअल प्राइस इसका बेटा समवेयर अराउंड 2499 है, जिसपे अगर आप कोड यूज करेंगे प्रीत तो आपको यहाँ पर 40% ऑफ मिल जाएगा, ठीक है। साथ ही साथ मैं यहाँ पर आपको इस बैच में फटाफट से एक बार एनरोल करना भी बता देती हूँ। वैसे तो इस वीडियो के, अ, है ना कॉमेंट सेक्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, फिर भी अगर आप ऑल कोर्सेज में अड्डा के जाते हैं बेटा, यूजी एंड पीजी पे क्लिक करते हैं, NEET ड्रॉपर पे जाइएगा, थोड़ा सा स्क्रॉल करना पड़ेगा, बहुत ही जल्दी ये बैच जो है वो ऊपर आपको दिखाई देने लगेगा। बट अगर आप व्यू ऑल पे क्लिक करेंगे आपको हमारी पूरी टीम की है ना पिक दिखाई देगी बेटा इस योद्धा फास्ट ट्रैक बैच के साथ। इसमें हम एकदम, अ, फास्ट चलेंगे बट पूरा सिलेबस बेटा कवर करते हुए चलेंगे, आपकी सारी प्रॉब्लम्स को कैटर करते हुए चलेंगे विद पर्सनल गाइडेंस। अब जब मैं पर्सनल गाइडेंस बोलती हूँ इट मीन्स कि आपके सैटरडे टू सैटरडे बेटा सेशंस लगेंगे जिसमें आप हमसे खुल के बात कर सकेंगे, ठीक है। अब इस, अ, में आपको क्या करना बेटा, बाय नाउ पे जाना है and you have to enter the coupon code here is Preet, P R double E T. जैसे ही आप प्रीत, अ, बेटा अप्लाई कर देंगे, अप्लाई करना जरूरी है तभी बेटा 40% का ऑफ मिलेगा। सो आपको 999 रुपीज का ऑफ मिल जाएगा and you have to pay only and only 1499। And I will suggest all those YouTube students as well जो पहले बैच, अ, का जो प्राइस था है ना जज्बा, जज्बा 2.0, वो, अ, अराउंड 2000 का था है ना एक टाइम पर। वो बैचेस जब स्टार्ट हुए थे तो it was near about 2500 as well. But बेटा इस बैच का जो प्राइस है वो सिर्फ 1499 है। तो जितने भी बच्चों ने अभी तक एनरोल नहीं किया है, come in this batch and enroll in this batch, ठीक है। अदर देन दैट अगर आप टेस्ट सीरीज लेना चाहते हैं तो बेटा टेस्ट सीरीज पर भी आप 40%, अ, मैक्सिमम 40%, मिनिमम 30% तक का ऑफ मिल जाएगा आपको using the same code that is Preet. आप इसमें जाइए एंड इस टेस्ट सीरीज को भी लेकर आइए अपने घर। अब ये बोलूंगी कि मैं चाहती हूं कि आपका जो स्कोर है वो इस कैटेगरी में रहे, 680 अबव रहे, तो उसके लिए बेटा आपको मेरे साथ जुड़ना पड़ेगा इस बैच में। So, uh, see you all in the live classes. Till then stay tuned and don't forget to subscribe to the channel, press the bell icon. Good luck.